हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का दिलीप टेलर्स एंड बुटीक में। काफ़ी दिनों बाद एक बहुत ही शानदार वीडियो लेकर के आ रहा हूँ। प्रिंसेस कट ब्लाउज की कटिंग रहेगा राउंड बेल्ट में, ठीक है। लंबाई साढ़े चौदह इंच की है, अपर चेस्ट छत्तीस इंच का, चेस्ट सैंतीस इंच, मतलब सिर्फ एक इंच का डिफरेंस है। कमर बत्तीस इंच, शोल्डर बॉडी के नाप पर साढ़े चौदह इंच, सामने का गला सात इंच, पीछे गला साढ़े दस, डॉट पॉइंट साढ़े दस, आस्तीन की लंबाई मात्र चार इंच की है, गोलाई बारह इंच की, आर्म होल साढ़े सत्रह इंच का। ये कंप्लीट मेजरमेंट। अगर आप इतना मेजरमेंट ले लेते हैं बॉडी से तो फिर आपको फिर कहीं भी कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगी। बॉडी से लिया गया मेजरमेंट है, मतलब चेस्ट में हम लूजिंग देंगे, दो इंच की लूजिंग यहाँ पर रहेगी, ठीक है। दो इंच इसमें प्लस हो जाएगा आपका, अपर चेस्ट में भी फुल चेस्ट में भी। ये दो इंच आप लूज़ करके बनाएंगे। इससे होता क्या है, जैसे आप इसको लूज़ करके बनाते हैं तो बॉडी पर फिटिंग बढ़िया आती है। अब अलग-अलग ब्लाउजों में अलग-अलग प्रकार की लूजिंग हो सकती है, उसके बारे में अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो चलिए सबसे पहले काटते हैं पीछे का पल्ला और उसके बाद देखेंगे हम सामने पल्ले की कटिंग किस प्रकार से करनी है। तो पीछे पल्ला जो है वो बिल्कुल बेसिक रहेगा, ठीक है। यहाँ पर हम लेंगे एकदम सीधा निशान इस प्रकार से। उसके बाद जो है यहाँ पर हम लंबाई लेंगे। तो यहाँ पर जैसे ही लंबाई नापोगे आप, ये इस प्रकार से देखिए साढ़े पंद्रह इंच, एक इंच का मार्जिन पीछे पल्ले में कंपलसरी रहता है, ये आपको हमेशा लेना है, ठीक है। ऐसे स्केल से दोनों निशानों को बराबर मिला लेना। अब लंबाई का एक इंच का मार्जिन क्यों लिया जाता है? हाफ इंच जाता है आपका शोल्डर ज्वाइंट में और हाफ इंच जाता है इधर नीचे के ज्वाइंट में या फोल्ड वगैरह करने में। अभी यहाँ पर देखना, ये आपका शोल्डर लाइन हो गया, तो शोल्डर कितना है साढ़े चौदह, हाफ करने पर कितना होता है सवा सात, पीछे का गला कितना डीप है साढ़े दस, दस से ऊपर डीप में मैंने क्या कह रखा है दो इंच तक आप शोल्डर को माइनस कर सकते हैं, ग्यारह इंच बारह इंच जैसे ही आप गला डीप करते हैं तो दो इंच शोल्डर को माइनस कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो इंच माइनस कर देंगे, हाफ शोल्डर में दो इंच माइनस कर रहे हैं, मतलब कंप्लीट शोल्डर में चार इंच माइनस होगा। और यही गला जैसे आपका कम रहता आठ इंच नौ इंच इस तरह से रहता या दस इंच भी रहता तो डेढ़ इंच माइनस करते शोल्डर को, ठीक है। ज़्यादा डीप है इसलिए हमने दो इंच माइनस किया। तो टोटल यहाँ पर कितना हो गया सवा पाँच। इस सवा पाँच के निशान को यहाँ भी लगाएंगे, ये ऐसे, और उसके बाद स्केल से इस निशान को इस प्रकार से मिला लेंगे। मिलाने के बाद चूंकि डीप गला है तो हम यहाँ पर डायरेक्ट आर्म होल का सीधा निशान नापेंगे, क्योंकि डीप गले में हम अपने पैटर्न्स में गले की तरफ शोल्डर को डाउन करते हैं। तो यहाँ पर देखना ये निशान साढ़े पाँच पर अभी हम अप्रॉक्स ले लेते हैं, ठीक है, ये इस प्रकार से, क्योंकि हमें आर्म होल की गोलाई चाहिए साढ़े सत्रह। अभी प्रैक्टिकल तौर पर उसको नाप के देखेंगे साढ़े सत्रह आ रहा है कि नहीं, नहीं आएगा तो कैसे उसको सेट करना है वो भी देख लेंगे, आ जाएगा तो कोई बात नहीं। उसके बाद आर्म होल हम डाउन करते हैं, कितना डाउन करते हैं हाफ इंच, डीप गला है तो। और ये पीछे के पल्ले में डाउन का प्रोसेस लागू नहीं होता है, लागू होता है सामने पल्ले में, लेकिन हम अभी से ही कर देते हैं ताकि आपको क्लियर कट समझ में आए। अभी यहाँ पर देखिए एक इंच जो है आपका सामने पल्ले का आर्म होल गोलाई पौने दो इंच की दूरी से पीछे पल्ले की आर्म होल गोलाई घूमती है। तो अभी क्या करना है, इसका राउंडिंग शेप इस प्रकार से यहाँ से देना है, कितनी दूरी से देना है उसको देख करके थोड़ा सा समझना है। ये देखिए ऐसे और ये यहाँ से ऐसे, ठीक है, एकदम सिंपल प्रोसेस पीछे पल्ले की गोलाई का, सामने पल्ले की गोलाई का। यहाँ पर अभी हमने चेस्ट नापा नहीं है तो चेस्ट नाप लेते हैं, कितना है चेस्ट, ये है छत्तीस और दो इंच की लूजिंग दे दी है तो अड़तीस, अड़तीस का चौथा हिस्सा कितना होता है साढ़े नौ, साढ़े नौ और ये डायरेक्ट साढ़े नौ का निशान लगा सकते हैं या नौ इंच, छत्तीस का चौथा हिस्सा करके नौ इंच का निशान लगा के हाफ इंच की लूजिंग दे सकते हैं। जो तरीका आपको सही लगे, मेजरमेंट आपका अड़तीस बैठना चाहिए। फिर डेढ़ इंच का प्रॉपर सिलाई मार्जिन देना है। अब उसके बाद आर्म होल की गोलाई को एक बार चेक करके देख लेंगे कि यहाँ पर हमारी आर्म होल की जो गोलाई है वो कितनी आ रही है। तो यहाँ पर देखना, ये इस प्रकार से हाफ इंच पहले शोल्डर जॉइंट को छोड़ेंगे, थोड़ा सा अंदर से, लगभग हाफ इंच अंदर से ही नापेंगे। अभी हम नाप रहे हैं पीछे पल्ले के आर्म होल गोलाई को। ये देखिए कितना आ रहा है, अप्रॉक्स आ रहा है यहाँ पर नौ इंच। तो नौ का डबल कितना हो जाएगा, अट्ठारह, हमको चाहिए साढ़े सत्रह। प्रॉपर आर्म होल बैठ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, हाफ इंच एक्स्ट्रा है, ठीक है। अब उसके बाद ये वाला जो आपका है ये इस प्रकार से ऐसे हल्का सा डाउन करके इस निशान को लेना है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर कमर का मेजरमेंट लेंगे। कमर कितना है, बत्तीस इंच, बत्तीस का चौथा हिस्सा होता है आठ इंच, आठ का निशान लगा लिए, एक इंच का डॉट देंगे और डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन देंगे, ठीक है। निशानों को प्रॉपर मिला लेंगे। यहाँ से ये वाला निशान आपका इस तरह से मिल जाएगा और ये वाला निशान इस प्रकार से, दोनों सीधा मिलाने के बाद ये आपके पीछे पल्ले की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो जाती है। इसमें दो चीज़ें बच जाता है, एक है आपका गला, शोल्डर लाइन अभी हमने ध्यान ही नहीं दिया है, और नीचे है डॉट पॉइंट। तो डॉट पॉइंट की अगर बात करें तो डॉट पॉइंट के लिए हम दूरी लेंगे अप्रॉक्स सवा चार इंच की, और ऊंचाई डॉट की जो लेंगे वो कितनी लेंगे, लेंथ के अकॉर्डिंग साढ़े चौदह है, तो ये चार सवा चार इंच इसकी ऊंचाई भी ले लेते हैं, ठीक है। तो ये पीछे पल्ले का डॉट हाफ इंच ही डॉट इसमें लगता है, इसलिए हमने एक इंच का मार्जिन दिया। अब यहाँ पर देखना, आपका जो शोल्डर है उसको थोड़ा सा डाउन करेंगे, ठीक है, हाफ इंच है उससे थोड़ा सा और कम, हल्का सा डाउन करेंगे, बस गले की तरफ हल्का सा झुका के, बहुत ज़्यादा डाउन नहीं करना है। और उसके बाद गले की चौड़ाई दो इंच या सवा दो इंच, क्योंकि गला बहुत ज़्यादा डीप है, साढ़े दस ग्यारह इंच का अगर गला हो तो सवा दो से ज़्यादा नहीं खोलेंगे। उसके बाद गले की गहराई कितनी है, साढ़े दस, तो ये साढ़े दस इस प्रकार से थोड़ा सा छोड़ करके नाप लेंगे, ये साढ़े दस इंच। उसके बाद स्केल से इस निशान को सीधा लेना है, पीछे हम मटके गले का शेप देंगे, तो ये इस प्रकार से जो है फैलाव लगभग पौने तीन इंच का दे के ऊपर से सीधा मिलाएंगे और यहाँ पर हम शेप देंगे मटके गले का। तो यहाँ पर देखिए किस प्रकार से शेप देना है, ये ऐसे, ठीक है। अब ये आपका पीछे का पल्ला पूरा कंप्लीट है, मटके गले का शेप कुछ इस तरह से आएगा, हल्का सा अंदर राउंड और उसके बाद बीच से निकल के हल्का सा बाहर राउंड। तो ये प्रॉपर मटके गले का शेप होता है। इसको हम काट के निकालेंगे और इसी को रख के सामने पल्ला बनाना है तो एक पेपर पे इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए फटाफट इसकी कटिंग करते हैं, फिर आगे देखेंगे। यहाँ पर देखना इस प्रकार से पीछे पल्ला पूरा काटने के बाद हमने इसको एज इट इज कॉपी कर लिया, तो इसको हटा देते हैं। आर्म होल का जो निशान है वो सामने पल्ले के हिसाब से हमने इसको बना लिया है वापस से, और ये चीज़ें बार बार पहले भी हमने बता दी हैं, तो बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे। सामने का गला यहाँ पर वी नेक का शेप दे देते हैं, तो गले की चौड़ाई तो वही रहेगी। गला सामने का रख देते हैं सात इंच का, ये इस प्रकार से नाप करके, और वी गले का शेप देंगे राउंड वी, जो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा चल रहा है, वी गला बहुत से लोग डिमांड करते हैं ना। तो यहाँ पर अब ये मैटर नहीं करता वी गले में कि आप नीचे गले की चौड़ाई कितना ले रहे हैं। पहले तो इस निशान को सीधा मिलाने के लिए जितना ऊपर है उतना नीचे ले लिए, अब उसके बाद इसको वी बना देंगे ऐसे।
तो जब वी बनाएंगे तो हम ऊपर एक से डेढ़ इंच छोड़ के वी बनाएं, ठीक है। और उसके बाद इसको इस तरह से राउंड शेप दे देना है। ये देखिए हल्का सा राउंड होता है बस, इस प्रकार से वी शेप देना है। अब गले का काम कंप्लीट, आर्म होल का काम कंप्लीट। अब आ जाएंगे हम डायरेक्ट प्रिंसेस कट के पैटर्न में। तो आजकल हम एकदम सिंपल सा फॉर्मूला यूज कर रहे हैं। क्या कहता है वो फॉर्मूला? Triple one. तो ट्रिपल वन के लिए हम उससे पहले डॉट पॉइंट नापेंगे। डॉट पॉइंट के लिए हम हाफ इंच छोड़ेंगे और उसके बाद जितना डॉट पॉइंट है उतना ले लेंगे। कितना है? साढ़े दस। तो साढ़े दस का सीधा मार्क कर देंगे। ऊपर हमने छोड़ रखा है आधा इंच, वो मार्जिन के तौर पर, शोल्डर मार्जिन। अब उसके बाद इस निशान को थोड़ा सा इस प्रकार से बढ़ा लेना। दोनों डॉट की आपस में बीच की दूरी कितनी है वो एक्यूरेट यहाँ पर डालेंगे। जैसे मान लो चार इंच है, चार का डबल होगा, बॉडी पर नापेंगे तो आठ इंच होगा, पुराने ब्लाउज पर नापेंगे तो आठ इंच होगा, तो यहाँ पे चार पे निशान लगाएंगे, ठीक है। जिसका जितना रहेगा उतना लगाना है। ये बॉडी से नाप लेने वालों के लिए कंप्लीट, और नहीं है तो फिर ऑन एन एवरेज लगा सकते हैं। प्रिंसेस कट में उतनी प्रॉब्लम नहीं होती है। ये ऑन एन एवरेज थोड़ा बहुत, जैसे आप चाहें क्रॉस पट्टी को चौड़ा करना है तो क्रॉस पट्टी को कर सकते हैं, कटोरी को चौड़ा करना है प्रिंसेस की तो वो भी चौड़ा कर सकते हैं, क्योंकि इसमें डॉट पॉइंट का महत्व नहीं होता, इसमें तो कपड़ा काट करके हम पफ क्रिएट करते हैं, है ना। तो यहाँ पर देखना, जैसे हम पहले बनाते थे प्रिंसेस कट ब्लाउज नॉर्मल, तो उसमें आजकल हम क्या कर रहे हैं, ट्रिपल वन फॉर्मूला यूज कर रहे हैं। डायरेक्ट एक इंच यहाँ नीचे लेते हैं, एक इंच डाउन पॉइंट के ऊपर से लेते हैं, एक इंच डाउन करते हैं और उसके बाद सीधा हम क्या कर देते हैं, प्रिंसेस कट का शेप ड्रॉ कर देते हैं, बहुत आसानी से बन जाता है। अभी बेल्ट वाला प्रिंसेस कट बनाना है, इसको थ्री पीस प्रिंसेस कट भी बोलते हैं। चेंज क्या है, राउंड बेल्ट है। तो अभी डॉट पॉइंट से नीचे हम यहाँ पर मार्क करेंगे कितना, कम से कम सवा इंच या डेढ़ इंच, ये इस तरह से ये मार्क करेंगे और उसके नीचे जो बचा हुआ हिस्सा है वो आपका बेल्ट बन जाएगा, ठीक है। तो अभी हम फिलहाल इतना ही मार्क कर रहे हैं, बेल्ट हम इसमें अलग से देख लेंगे बाद में। अब इसके पफ क्रिएशन को समझेंगे, कैसे पफ देना है, क्या करना है उसके लिए। तो सबसे पहले तो प्रिंसेस कट का शेप, जिसके लिए हम एक इंच यहाँ पर निशान को डाउन करेंगे, ये वाला निशान आपका एक इंच डाउन होगा ऐसे। अब ये डाउन करने का उद्देश्य क्या है, आजकल जो हम फॉर्मूला लगा रहे हैं डाउन करने के बाद सीधा नापते हैं, ये सेम वही प्रोसेस है, ये प्रिंसेस कट में भी करते हैं, बेल्ट वाले में भी कर लेंगे। एक इंच हमने डाउन किया, उसके बाद यहाँ पर एक इंच और डाउन करना है, ये वाला निशान इधर से। तो वही एक्यूरेट ट्रिपल वन फार्मूला हम यहाँ पर लगा रहे हैं, लेकिन क्यों लगा रहे हैं, कैसे लगा रहे हैं, ये आपको समझ में आना चाहिए। अभी ये वाला जो निशान है इसको सीधा इस प्रकार से आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। और ये निशान आगे बढ़ाने के बाद वो जो तीसरा वन, पहला वन कौन सा हुआ जो हमने इधर डाउन किया अंदर की तरफ, दूसरा कौन सा हुआ ये वाला हुआ, ठीक है। अब तीसरा कौन सा होगा जो हम प्रिंसेस का राउंड देंगे एक इंच ऊपर से, ये वाला, ये देखिए यहां से सीधा हम ऊपर की तरफ ले जाएंगे, ठीक। इतना करने के बाद अब हमें पफ क्रिएशन करना है। तो डाउन वाले निशान से, ये आपका डाउन वाला निशान है, यहां से ढाई इंच का पफ देंगे, क्योंकि ये बेल्ट प्रिंसेस है, नॉर्मल प्रिंसेस नहीं है। नॉर्मल होता तो और ज़्यादा दे देते। ये इस प्रकार से आपको ये शेप देना है, ठीक। अब यहाँ पर एक चीज देखना, एक लाइन आपकी सीधी है, एक लाइन राउंड है, तो हम नाप करके देखते हैं इधर से ऊंचाई कितनी आ रही है, उधर से कितनी आ रही है। ये कितना है, पौने तीन, तो पौने तीन पर उधर भी मार्क करेंगे ताकि बड़ा छोटा ना हो फिट करते वक्त, बड़ा छोटा होगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। अब ये चीज हो गया। अब इसके बाद आपको इसका मार्जिन देना है, लेकिन मार्जिन प्रोसेस को समझने के लिए हमें बेल्ट के शेप को समझना होगा, क्योंकि ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का नया पैटर्न का ब्लाउज है। राउंड बेल्ट, वो भी दोनों तरफ से राउंड है, तो उसका मार्किंग कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखना, ये सबसे पहले हम साढ़े पाँच इंच का यहाँ पर मार्क करते हैं, इतना राउंड बेल्ट देंगे हम, ठीक है। इधर कितना मार्क देंगे, इधर हम देंगे साढ़े तीन इंच का, ये इस प्रकार से, ये साढ़े तीन का मार्क हो गया। अब क्या करना है, ये वाला जो निशान है इसको थोड़ा सा आगे इस प्रकार से बढ़ाएंगे, ठीक। अब जो बेल्ट का शेप है वो घूमेगा कैसे, उसको जरा समझते हैं। तो यहाँ पर ये हम एक मार्क लेके आते हैं, राउंड देखिए किस प्रकार से राउंड करना है, ये यहाँ से लेकर के आएंगे ऐसे, तो ये आपका नीचे से भी इस बेल्ट में शेप बन जाएगा। कितना, दो इंच का हमने यहाँ पर शेप दिया, ठीक है। अब इससे होगा क्या, फ्रंट से सेंटर में आपके ब्लाउज की फ्रंट की लंबाई कम आएगी। कितना कम आएगी, दो इंच, ठीक है। ये दो इंच कट जाएगा, तो दो इंच सेंटर से लंबाई कम आने की वजह से आपके हुंकाई की पट्टी भी छोटी हो जाएगी। बहुत से लोग बोलते हैं कि सर हमें हुंकाई की पट्टी कम चाहिए और गला भी हमको सात इंच से ज़्यादा नहीं चाहिए, तो कैसे करेंगे, इस तरह से कर सकते हैं। अब उसके बाद ये वाला जो पॉइंट है आपका साढ़े पाँच वाला, ये यहाँ से इस प्रकार से जाके मिल जाएगा, ये इस पॉइंट था, ठीक है। अब उसके बाद उधर वाला जो हिस्सा है ये इस पॉइंट से मिलेगा ऐसे, ठीक है। अब चूंकि हम इसमें बेल्ट को बाद में देखेंगे, अभी हम क्या करेंगे, इसका जो मार्जिन प्रोसेस है उसको समझते हैं। ढाई इंच का पफ दिए हैं तो मार्जिन कितने इंच का देंगे, डेढ़ इंच का। क्यों? क्योंकि हमें पीछे पल्ले में एक इंच मार्जिन ऑलरेडी मिला पीछे पल्ले के डॉट का, तो डेढ़ इंच का मार्जिन यहाँ पर देंगे इस प्रकार से, और बाकी कुछ देने की आवश्यकता नहीं। ऊपर आप पौन इंच या एक इंच तक का मार्जिन दे सकते हैं, क्योंकि ये दोनों पीस को जोड़ना है, क्रॉस पट्टी और कटोरी को, कटेगा तो। तो उसके बाद ये इस तरह से मिला देंगे इसको ऐसे। अब जैसे ये कंप्लीट मिला आपका, ये पूरा प्रोसेस हो जाता है। फिर फाइनल लास्ट में क्या करना है, यहाँ पर देखना, इन मेजरमेंट्स को नापना है, ठीक है, और नोट डाउन करते जाएंगे। ये साढ़े पाँच था, दो इंच हमने घटा दिया राउंड करने के लिए, और उसके बाद यहाँ पर कितना था, साढ़े तीन, साढ़े तीन हमने लिया था इसको, ये देखिए उसके बाद ये इसको नाप लेना ग्यारह इंच, एकदम क्लियर है। अब ऊपर ऊपर के हिस्से को काट के निकाल देंगे। तो ये देखिए इस प्रकार से हमने इसको पूरा कंप्लीट कटिंग कर लिया। इसको हल्का सा छांटेंगे जिससे ऊपर से भी ये पफ क्रिएट करेगा, ठीक है। हल्का सा इसको छांट के निकाल देंगे बस, घबराना नहीं है कि इससे हमारा फ्रंट का पीस छोटा वोटा तो नहीं पड़ेगा, नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा आर्म होल बस हल्का सा कम होगा और वो हमने ऑलरेडी एक्स्ट्रा लिया था थोड़ा सा, ठीक है। ये इस तरह से सेंटर के कट्स लगा लेने, यहाँ पर डॉट पॉइंट का कट से इसको मिलाते हुए सिलाई किया जाता है। ये देखिए इस प्रकार से ये ऊपर से भी पफ क्रिएट करेगा और नीचे से भी पफ क्रिएट करेगा। इससे आपके प्रिंसेस कट पे फिटिंग बहुत शानदार आएगी। अब बेल्ट की कटिंग वो अलग से होगी, यहाँ पर मेजरमेंट हमारे पास है। अभी देखेंगे बेल्ट की कटिंग किस प्रकार से होगी। तो हमारे पास ये नीचे से कटा हुआ जो पीस है इसको ध्यान देना, इसी के सहारे आप बेल्ट की कटिंग कर सकते हो। ये देखिए ये इस प्रकार से। जब बहुत से लोगों का ये भी प्रश्न होगा कि क्या इसी को ही डायरेक्ट बेल्ट नहीं बनाया जा सकता क्या, पौन इंच मार्जिन लेकर के? तो वैसे तो बना सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा भी शेप जो है वो गड़बड़ नहीं हो, इसके लिए हम इस चीज़ का ध्यान रखते हैं। तो ये जो है ये इस प्रकार से ये कंप्लीट मार्क करना है आपको। यहाँ पर साढ़े पाँच इंच, पहले तो ये आपका मार्जिन दे देना, कितना, पौन इंच का। ये इस तरह से पूरा मार्जिन दे के इसको पहले स्केल से सीधा मिला लेंगे। ये मार्जिन आपका काम आता है ज्वाइंट के लिए, ठीक है। ऊपर नीचे दोनों इसमें जैसे फोल्ड करते हैं, ज्वाइंट करते हैं, उसके लिए काम आता है। फिर शेप देते हैं हल्का सा। उसके बाद एक साइड ये वाला जो निशान है आपको नापना है कितना, ग्यारह इंच का, तो ये ग्यारह इंच नाप लिए। इधर भी हल्का सा शेप देना है। अब एक साइड साढ़े तीन है, दूसरे साइड साढ़े पाँच है। अब इसी को समझना, ये देखो, ये देखो, तो ये पूरा मेजरमेंट आपको यहाँ अप्लाई कर देना है, जितना आपका आ रहा है उतना ही अप्लाई कर देना है सीधा सीधा। ये देखिए यहाँ पर भी। उसके बाद ये सेंटर को नापना है, अप्रॉक्स तीन इंच आ रहा है डिस्टेंस और उसकी हाइट दोनों नाप करके सीधा पहले यहाँ पर लेंगे और उसके बाद ये जो शेप है इसको दे देंगे इस प्रकार से, ठीक। उसके बाद नीचे से भी इसमें राउंड देना है, तो टोटल दो इंच का राउंड है, तो ये इस प्रकार से ये वाला राउंड भी दे देंगे।
अगर आप लोग पेपर कटिंग्स वगैरह मंगाना चाहते हैं, डिस्प्ले पे आपके नंबर चल रहा होगा, आप लोग इंक्वायरी कर सकते हैं। अभी ऑफर चल रहा है, ऑफर के लाभ ले सकते हैं। पेपर कटिंग शानदार छूट अभी चल रही है, buy one get one free का ऑफर चल रहा है, तो आप लोग उसका लाभ ले सकते हैं। Paper cutting hundred percent fitting guarantee के साथ कैश ऑन डिलीवरी पर मंगा सकते हैं। और जिन लोगों को ऑनलाइन क्लासेस में ज्वाइन करना है, ऑनलाइन क्लासेस की भी नई बैच स्टार्ट हो चुकी है, उसके लिए भी आप लोग मैसेज कर सकते हैं और पूरी डिटेल्स ले सकते हैं। डिस्प्ले पे जो व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है ना, उस पर आपको मैसेज करना है। आप हाई करके मैसेज कर सकते हैं, या फिर आप जैसे ब्लाउज़ कटिंग चाहिए तो ब्लाउज़ कटिंग लिख करके, क्लास करना है तो क्लास लिख करके मैसेज कर सकते हैं, आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएंगी। अभी ये पीछे का पल्ला और ये सामने का पल्ला, सामने पल्ला आपका ये बिल्कुल रेडी है, ये हो गया आपका पीछे का पल्ला। आस्तीन की कटिंग को हम इसमें स्किप कर रहे हैं, आस्तीन का कटिंग नहीं देखने वाले क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है और आस्तीन सभी एक जैसे कटते हैं, आपको पता है, हमने बार बार वीडियोज़ में आस्तीन की कटिंग को देखा है, समझा है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें और बहुत जल्द मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।